कहते हैं ना, अधिक सयानो जाए ठगानो, क्या कुछ वैसा ही हुआ है मुइजू के साथ? क्या है 130 बिलियन डॉलर का खेल जो निकलकर सामने आ गया है? भारत के बायकॉट मालदीव से बचने के लिए मुइजू ने चाइना से एक हेल्प मांगा था और यहाँ पर तो चाइना को खुद हेल्प की जरूरत है। जानेंगे मुइजू को कैसे सबसे बड़ा झटका लगा है इस एक खबर से। तो वहीं दावोस में भारत ने आखिरकार अपना जलवा दिखा ही दिया है। चाइना की इकोनॉमी को क्या भारत बचाने में मदद कर सकता है, और इसके लिए भारत ने चाइना के सामने रख दी है शर्त। जानेंगे क्या शर्त है भारत की। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। वीडियो शुरू करने से पहले मैं जानना चाहती हूँ कि क्या आपको पता है जिस पर्यटन के लिए मुइजू बार-बार जिनपिंग के सामने गुहार लगा रहे थे, चाइना दुनिया भर घूमने में कितने बिलियन डॉलर खर्च करता है? कमेंट कर जरूर बताएं। खैर, जो इस चैनल के रेगुलर व्यूअर हैं उन्हें मैंने कल एक खबर दिया था और उस खबर में बताया था कि किस तरीके से ब्लिंकन ने पीएम मोदी की तारीफ करी है। माय गवर्नमेंट ऑफ India के तरफ से भी एक ट्वीट किया गया और इस ट्वीट में कई सारे बड़े नाम लिए गए। मार्टिन वॉल्फ, इसके अलावे ब्लिंकन, जिन्होंने भारत को लेकर बड़े पॉजिटिव चीजें दावोस में कही है। और आपको बता दें, आपको याद होगा कि जब दावोस में चाइना के प्रीमियर पहुंचे थे तो अपने देश में तबाही लेकर आए थे, पर भारत के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। इस बार जो भारतीय मंत्री पहुंचे हैं, स्क्रीन पर आप तस्वीरें देखिए, बहुत कॉन्फिडेंट हैं और दुनिया भी भारत को एक अलग नजर से देख रही है। मैं चाहती हूँ हमारे मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने क्या कहा उसे आप थोड़ा ये सुनिए।
India has seized the moment. Why do I say that? I say that because you're not just transitioning from the 10th largest economy to the fifth largest economy. You're growing at 7.2% last three quarters, the coming quarter and the next year. All the forecasters and all those who make it their professional duty to assess evolving situations are pointing a good picture.
ये अंदाज बता रहा है भारत का कि भारत कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंट है। भारत की बढ़ती हुई इकोनॉमी भारत को और भी ज़्यादा आत्मविश्वास से भर रही है। इस बीच इसी मंच से भारत ने चाइना के लिए एक शर्त रख दिया है और वो शर्त के अनुसार चाइना की इकोनॉमी बच सकती है। क्या चाइना की इकोनॉमी में गड़बड़ है क्या? तो आपको बता दें, लाख छिपाने की कोशिश कर रहा है चाइना, लेकिन समस्याएं तो जरूर है।
स्क्रीन पर ग्लोबल टाइम्स का एक आर्टिकल देख सकते हैं। चाइना के प्रीमियर के स्पीच के बाद ग्लोबल टाइम्स ने एक पूरा आर्टिकल छापा कल, और इस आर्टिकल में इन्होंने सफाई दी कि हम डिमांड को बढ़ा रहे हैं, हम पॉलिसी को ठीक कर रहे हैं, 2024 में चाइना की इकोनॉमी ग्रो करेगी और चाइना की इकोनॉमी इतनी बढ़ेगी कि आप देखते रह जाएंगे। बहुत सारी लंबी लंबी बातें इन्होंने कहना शुरू कर दिया है यहाँ पर कि हम लॉन्ग टर्म रिफॉर्म कर रहे हैं, बदलाव कर रहे हैं और ये बदलाव अच्छे के लिए होगा। पर वहीं एक दूसरी खबर ये देखिए कि वहाँ के युवा क्या कह रहे हैं कि हम शादी तो करना चाहते हैं लेकिन हम इस खर्चे को उठा नहीं सकते हैं, यानी कि चाइना की इकोनॉमी उस खर्चे को उठाने के लायक अपने युवाओं को नहीं छोड़ गई है। और जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं रॉयटर्स की एक खबर देखिए जिसमें चाइना के कंट्री गार्डन का फुल एग्जिट हो रहा है ऑस्ट्रेलिया के आवासीय प्रोजेक्ट से। इसका मतलब है कंट्री गार्डन शटडाउन हो रहा है। मतलब साधारण भाषा में कहें तो चाइना की इकोनॉमी में झोल है और इकोनॉमी का ये झोल चाइना के लिए सबसे बड़ा संकट बन रहा है। चाइना को दावोस से इन्वेस्टमेंट चाहिए था पर वो इन्वेस्टमेंट नहीं मिल रहा है। उल्टा भारत और भारत के मंत्रियों को बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है इस दावोस शिखर सम्मेलन में। और इसी समय भारत ने चाइना के सामने एक शर्त रख दी है और कहा है कि हम तुम्हारी इकोनॉमी को बचा सकते हैं, लेकिन इस इकोनॉमी को बचाने में मदद करेंगे तुम्हारे ऊपर जो इन्वेस्टमेंट का हमने रुकावट डाला है उस रुकावट को हटा के। पर तुम्हें एक काम करना होगा, सबसे पहले बॉर्डर पर शांति लानी होगी। यानी भारत ने इस बात को साफ कर दिया है। अब आप सोचेंगे ये बात कही किसने, तो दावोस में पहुंचे हैं पॉलिसी मेकर ब्यूरोक्रेट्स और उन्होंने इस बात को कही है। नाम है इनका राजेश कुमार सिंह। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यूएस न्यूज की इस कटिंग को। अब क्या है इन्वेस्टमेंट के ऊपर लगाया गया बंदिश, तो आपको बता दें जब महामारी शुरू हुई थी ना 2020 में, तो एचडीएफसी बैंक का एक बड़ा स्टेक चाइना ने खरीद लिया था। चाइना उस समय क्या कर रहा था, जितने भी देशों की कंपनियां डूब रही थी, शेयर मार्केट में नीचे जा रही थी, उनके शेयर खरीद ले रहा था। तब भारत ने क्या किया था, नियम बदल दिया था और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बिना सरकार के परमिशन के नहीं होगा, ये बात ला दिया था। इसके अलावे कुछ देशों के ऊपर बंदिश लगा दी थी, जिनमें से एक चाइना भी था कि चाइना के ऊपर भी बंदिश है, जब भी आप कोई इन्वेस्टमेंट लोगे उससे पहले आप हमसे पूछोगे, इसके अलावे इन्वेस्टमेंट नहीं लोगे। बाद में एचडीएफसी से अपना जो उन्होंने स्टैक खरीदा था वो लौटा भी दिया था, पर जो नियम थे वो नियम बने के बने रह गए। फॉर्चून India की इस खबर को देख सकते हैं। तो भारत का कहना है कि हम इसको थोड़ा सा छोड़ सकते हैं, रिलैक्स कर सकते हैं, इसके बारे में सोच सकते हैं, लेकिन पहले आपको बॉर्डर पर चीज़ें ठीक करनी होगी। तो आपको बता दें, आपको अगर लग रहा है कि चाइना की इकोनॉमी में कोई बड़ा झोल नहीं है और मुइजू का जिक्र मैंने क्यों किया, तो स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए आप, ब्लूमबर्ग का ये आर्टिकल है। ब्लूमबर्ग ने इस आर्टिकल को छापा है कि इस वक्त जो है ना 130 बिलियन डॉलर निकल गए हैं। अब कहाँ से निकल गए हैं तो आपको बता दें, स्क्रीन पर एक लिस्ट देख रहे हैं आप, और ये लिस्ट क्या है, दुनिया भर में जो देश हैं दुनिया भर में घूमते हैं और कितना पैसा खर्च करते हैं। अमेरिका 2022 का आंकड़ा है 114.9 बिलियन, चाइना 114.8 बिलियन और जर्मनी तीसरे नंबर पर, France, UK, Italy, Bharat, Canada, Spain, UAE. Bharat कितना खर्च करता है? 25.9 बिलियन डॉलर। ये 2022 का आंकड़ा है। इतना पैसा भारतीय उड़ा देते हैं। चाइना उड़ाता है 114.8 बिलियन डॉलर 2022 के अनुसार। 2023 के अनुसार इसे माना जा रहा है करीब करीब 130 बिलियन डॉलर। और अभी क्या रिपोर्ट आ रही है? रिपोर्ट ये आ रही है कि चाइना के लोग नहीं निकलना चाह रहे हैं घर से। आप स्क्रीन पर आप देख सकते हैं डिकोडिंग दी 130 बिलियन, जो दुनिया के टूरिज्म में चाइना का 130 बिलियन डॉलर रहता है। चाइना की इकोनॉमी इस तरीके से खस्ता हाल है इस वक्त कि, कि ये घर से बाहर ही नहीं निकलना चाह रहे हैं। स्क्रीन पर इस कटिंग को देख सकते हैं। कहा जा रहा है कि चाइना के टूरिस्ट बाहर निकलकर खर्च नहीं करना चाह रहे हैं। इसका क्या मतलब हुआ? 2023 के आंकड़ों में टॉप फोर में आपको अमेरिका, सिंगापुर, जर्मनी, यूके दिख रहे हैं, लेकिन चाइना नहीं दिख रहा है। तो मुइजू का क्या होगा, जिस मुइजू ने मालदीव आने का न्योता दिया था चाइना के पर्यटकों को, क्या फ्री में आएंगे वो या फिर यहाँ पैसे खर्च करके आएंगे? वहीं भारत का आंकड़ा इस लिस्ट में अगर आप देखेंगे, भारत की मिनिस्ट्री ने रिलीज किया है, तो भारत से करीब करीब 2 करोड़ लोग हर साल घूमने के लिए जाते हैं। खैर, आने वाले समय में कई सारी नई चीजें निकल कर आएंगी और जैसे ही कुछ नया आता है जल्द मिलते हैं नई वीडियो में।